दूसरी बड़ी खबर का रुख कर लें। Ludhiana कोर्ट ब्लास्ट पर Punjab के डीजीपी सिद्धार्थ भट्टाचार्य का बड़ा खुलासा सामने आया है। डीजीपी ने कहा कि प्राथमिक जांच में ब्लास्ट गगनदीप ने किया और उसकी साजिश के पीछे माफिया हैं, ये बात सामने आ रही है। जांच में ड्रग्स तस्कर और खालिस्तान का हाथ होने के कुछ सबूत मिले हैं। उन्होंने कहा कि गगनदीप जेल में खालिस्तानियों के संपर्क में आया था। और विशाल हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विशाल, ये जितने फैक्ट्स सामने आ रहे हैं, डीजीपी ने जो बताए हैं, कैसे ये Ludhiana बम ब्लास्ट मामले में बेहद अहम है?
देखिए, पहले तो ये कि जो गगनदीप था वो आप बेशक उसने पुलिस का हवलदार था और खन्ना में उसकी तैनाती थी पुलिस स्टेशन सदर में, लेकिन सबसे बड़ा वो ड्रग तस्कर था और इसी के चलते उसको एसटीएफ ने धर दबोचा था और उसके बाद उसको जेल भेज दिया गया था और दो वर्ष की उसको कैद हुई थी। और कैद से छूटने के बाद ही वो कहा जा रहा है कि जेल में उसने कई जो खालिस्तानी आतंकी हैं या खालिस्तानी विचारधारा के लोग हैं उनके साथ उसने संबंध बना लिए थे और उसका ब्रेन वॉश कर दिया गया था। और जिस तरह से डीजीपी भी कह रहे हैं कि जो सीधे सीधे Pakistan के साथ लिंक दिखाई दे रहे हैं और अब लिंक को एस्टेब्लिश करने में पुलिस की पुलिस लगी हुई है। और ये भी कहा जा रहा है कि जो गैंगस्टर रिंदा था, रिंदा संधू जो रोपड़ के एरिया का रहने वाला है और जो विदेश से होते हुए Pakistan जा पहुंचा है, उसके संपर्क में था। अब सबसे बड़ा सवाल ये पैदा हो रहा है कि जो आरडीएक्स इस हवलदार के पास आया, वो कहां से आया, क्योंकि जिस तरह से लगातार ही इंटेलिजेंस इनपुट्स भी आ रहे थे कि ड्रोन के माध्यम से हथियार भेजे जा रहे हैं, आरडीएक्स भेजा जा रहा है।
बिल्कुल विशाल, और डीजीपी ने साफ कहा कि हमारे सामने चुनौतियां हैं, माफिया, ड्रग्स और खालिस्तान के कनेक्शन की बात इस मामले में सामने आ रही है। शुक्रिया विशाल आपका पूरी अपडेट हमें देने के लिए Punjab की बड़ी खबरों पर।